हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग तो मैं फिर आगी हूँ एक नया वीडियो लेके और आज का जो वीडियो और फ्रेंट्स वो बहुत ही जादा बहुत ही जादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि यहां पर मैं आपको ऐसी सिंपल सी एक्सेसे बताऊंगी जिसे कि आप आपको फुल बॉड़ी पैट लॉस हो जाएगा जी हां इसलिए कर लीजे मेरे चैनल यूट्यूब चैनल नॉलेज प्लस इंफोमेशन को सब्स्प्राइब क्योंकि इस चैनल पर फ्रेंट्स में सुबा और शाम को ऐसी एक्सेसेस लेके आती हो जो कि आपके बैली फैट को कम करने में बहुँ जादा हरती है और इस चैनल पर आपको और भी एक्सेसे इस सब्हाइज को बदाती हुए आज मैं और एक्सेसे लेके आई हैं आपको तीन चार ऐसी बताऊंगर जिससे कि आपका फुल बॉड़ी फैट लोस हो जाएगा और आपका जो फीगर है बिल्कुल जीरो के आजाएगा तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे रनिंग एट प्लेस से यह देखिए इस तरह से यह देखिए इस तरह से हम करेंगे जितनी ऊपर लेके आ सकते हैं घीज को उतनी ऊपर लेके आएगे यह देखिए और थोड़ देर करने के बाद अगर आप ठक जाते हैं तो 30 सेकेंड का रेस्ट लेके दुबारत ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं और इसे होगा क्या थाई का फैट बैली का फैट बिल्कुल खटम हो जाएगा और साथ के साथ और भी बॉड़ी पार्ट में जो भी फैट है यानि की फुल बॉड़ी पैटलो साब का होगा तो फ्रेंट्स यह थी पहली एक्सेस करने में बहुत जादा इजी थी इसको जो है आप जितनी देर तक कर सकते हैं उतनी देर तक करेंगे जैसे याप ठक जाते हैं तो क्या करेंगे सिरफ 30 सेकंड का रेस्ट लेंगे और उसके बाद उसे दुबारा से स्टार्ट करेंगे तो इस तरह उसके आपको तीन से चार सेर्स करने है तो फ्रेंट्स अब नेक्स एक्सेसाइज बताने जारी हूं सेकंड एक्सेसाइज उसको हम इस तरह जंपिंग जैक्स करते हैं यह देखिए जितनी आप लेक्स को ओपन कर सकते हैं हाथों को पूरा उपर तक लेगी आना यह देखिए इससे आपका side fat भी खतम हो जाएगा, arms fat भी खतम हो जाएगा, thigh fat भी खतम होगा यह देखिए और इसे भी जितनी देर तक आप कर सकते हैं उतनी देर पर करेंगे और जैसे ही आप ठचते हैं तो 30 seconds का एस लिए देखिए अब मैं आपको third exercise बताने के लिए जा रही हूँ, उसके लिए क्या करेंगे, उसको बोलते हैं squats, तो उसके लिए इस तरह से खड़े हो जाएए और इस तरह करिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, इससे होगा क्या कि आपका belly fat खतम होगा, thigh fat खतम होगा, यह देखिए full body fat loss exercises हैं जो मैं आज आपको बता रही हूँ, यह देखिए इसे भी जितनी देर तक आप कर सकते हैं, उतनी देर तक करेंगे और इसके जो है, तीन से चार sets लगाएंगे, यह देखिए हो सकता है, जब आप इस exercise को करें, तो आपके thighs में थोड़ा बहुत पेन हो, लेकिन वह चीज नॉर्मल है, धीरे धीरे जो है, वो ठीक हो जाती है यह देखिए